एक बार मैं बंबे के आथा, वहां पे इंटरव्यू चला था, वहां पे इंटरव्यू में एक लरका था जो BSCIT कर रखा था, तो उनसे पुछा गया कि क्या आप कंप्यूटर चला लेते हैं, लरका बोला कि हाँ आप यह अची तरीका से कंप्यूटर चला लेता हूं, फिर उ पूछा गया कि उसके नीचे होता है CC और BCC, तो CC और BCC में क्या डालेंगे और इसका क्या मतलब होता है यकीन वान यह उस लर्का से इसका जवाब नहीं दिया गया जबकि मैं सूंच रहा था तो यह तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है यह जो CC और BCC उस लड़का को जवाब दे देना चाहिए था तो वह आप जवाब नहीं दिया तो मैं सुचा कि यह तो 70-80% लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे क्योंकि computer यह course होता है उसमें भी नहीं सिखाया आता है कि email में जो CC होता है और BCC होता है इसका फूल फॉर्म क्या होता है इसका क्या मतलब होता है तो मैं सुचा कि मैं हमें इस पर वीडियो बना देना चाहिए जो भी लोग है जो email id में जो CC होता है और BCC होता है इसके बारे में नहीं जानते हैं जो आदमी नहीं जानते हैं वह completely करेगा से यह जान जाए सब्सक्राइब कर लेजिए और इस तरीका का नया नया वीडियो पाई आप रोजाना चाहूंगा कि CC और BCC होता है जो आदमी लोग नहीं जानते हैं तो हमें लगता है कि यह 70-80% इसके बारे में बहुत सारे लोग है जो नहीं जानते होंगे तो उसको मैं इस वीडियो के म सब्सक्राइब करेंगे प्षाज करने कर सब्सक्राइब कर चाहते हैं जिसको बहुत अब इसको में पहुत सकता हूं तो उसका मैं email ID यहां टाइपिंग कर दिया हूँ यहां पर मैं एक से जादे दो, चार, दस, बिस आधिवी को भी एक साथ में मैं इसको message कर सकता हूँ email के जड़िए तो यहां पर जो है to मैं आप उसका address जो है email ID वो डालेंगे इसके बाद यहां पर option आजाता है आपका cc, cc मतलब हो गया आपका carbon copy तो यहां पर आप cc में carbon copy में यहां पर जिसको भी आप carbon copy देना चाहते हैं उसका email ID यहां पर डाल देंगे, जैसे मैं यहां पर एक email ID यहां पर cc में डाल देता हूँ अब यहां पर देखिए मैं यहा पर टू में email ID डाला हूँ जिसको में message करना चाहता हूँ और यहां परRISCists को 안प करना चाहता हूँ उसका carbon copy में यहां पर todos को देना चाहता हूँ तो यह अलो को पता रहेगा कि हम जो ही हमको message किया है उसका carbon copy के पास गया हे इसके हम को पता है कि ने हुला जो है इसके बहुंदा अगला और जो है किनल द्क लोन कोपी आप जीस को भी आप मेशेज करना चाहते हैं और यहाँ जिसका भी डालेंगे और जिसको सब्सक्राइब आप मेंसेज करेंगे अ कि का इमेले डी डालता हुआ testına in यहां पर बोस Κाई मिलाइड यहां पर डाल दया हूँ HERE कुछ भी टाइपिंग कर देता हूं और यहां पर मेसेज यहां पर टाइपिंग कर दिया हूं इस तरीका से यॉर फायल एसको सेंड करूंगा तो अलोक को पता होगा कि उसका कारवन कॉंपी अमन के पास भी गया हुआ है तो इस तरीका से अगर आप यहां पर मेसेज करते हैं तो आप जो है अलोग के जो मेसेज करते हैं उसका कारवन कोंपी जिसको भी देना चाहते हैं उसको आप सीसी में डालेंगे इसके बाद इस दोनों को बिना बताए अगर किसी और को भी देना चाहते तो उसको आप ब्लाइन कारवन कोपी मतलब बी सी सी में डालेंगे तो जिसको भी यहां पर डालेंगे तो यहां तो ना को आम उनको पता होगा और नहीं तो में अलोग को पता होगा कि यह मेरे कारवन कोपी है यह बी सी सी में करके किसी और को भी सेंड किया गया है तो यह मतल होगा कि उसका कारवन कोंपी यहाँ पर किसी और को सेंड किया गया है तो यह मतलब होता है unix और जुखं마 जहां भी बनावी का इस तरीके से आप किसी को भी विएना बताए हूँ एक से ज्रादे आदमी का भी यहां पे उसको बीचिक में आप करके आप मेंसेज कर सकते हैं तो गाज अब तो आप समझी गए होंगे कि CC और BCC का क्या मतलब होता है और इसमें क्या फरक होता है तो गाज यह वीडियो को कैसा लाए वीडियो लाइक कीजिए अपने फ्रेंज के साथ सेयर कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क क्योंकि मैं इस तरीके का नया नया वीडियो में पर दे अफ्लोड करते रहता हूं अगर आप से कोई पूछता है या इंटर्व्यू में आप से कोई पूछता है इस CC और BCC का फूल्फम क्या होता है और इसका क्या मतलब होता है तो अब आप बहुत ही आसानी से एक ही तो नीचे कोमेंट वर्क समझा के कोमेंट करके पूछ सकते हैं